नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आज हम बात करने वाले हैं पीली सर्सों का सर्सों तो आपके घर में होगा सर्सों दो तरका होता है एक होता है ब्लेक और लाल पन लिया हुआ और दूसरा होता है पीली कलर का तो आज जो हम सर्सों का प्रियोग बताएंगे वो पीले वास्त प्राइम के तरुफं तो यहयां अगर बिता सुब्व फ स्कूर्फ तुबरेन के लाम उप्र Frevenyl के अनुसार की घर का बाताबरन स्वक्ष और पवित्र सुगंधित रहना बहुत आवस्यक है तो ऐसे में आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग बताएंगे देखिए अधिकतर आदमी जो लोग हैं साम में जब आप दिया बाती करते हैं तब या तो कपूर जलाते हैं या फिर सरसों के तेल क के दिया में लॉंग जलाते हैं लेकिन आज जो हम आपको प्रयोग बताएंगे वह घर के नकायत्मक उड़जा को दूर करने के लिए आपको पीली सरसों का कैसे प्रयोग करें आज यही साजा करेंगे तो नकायत्मक सक्तियां अगर जीवन पर हावी हो जाए घर के लोगों अगर एसी चीजें होती रहते हैं जो आपको तोड़ सी देती हैं तो ऐसे में पीले सरसों का सिंपल सा प्रयोग जो आपके जीवन के हर परिशानी को दूर करे का देगा दीखिए पीला सरसों जो है तांतरिक क्रियाओं में भी यूज होता है और माव बगला मुखी की पू इनकी अराधना बिसेश तोर पर सत्रूओं से परिशानी होने पर की जाती है अगर नियमीत रूप से उनकी आप अराधना करते हैं मां बगला मुखी का नाम भी लेकर परणाम कर लेते हैं तो सत्रू बिलोदी चाहकर भी आपका कुछ बिगार नहीं सकते एक सिंपल सा परियोग करे पीले कपड़े ले ले उसमें थोड़ा सा पीला सरसों लेकर बांध ले लाल धागे मौली धागा के सहारे अब मा बगला मुखी को अरपित कर दे आपके समस्त इक्छाएं हाथो हाथ पुड़ी हो जाएगी ये पीला सरसों बहुत चमतकारी है तो मा बगला मुखी को आप पीली सरसों जरूर अरपित करे ताकि जीवन में कोई परिशाणी न रहे और समस्त आपकी इक्छाएं पूरी हो जाएग अब हम एक छोटा सा प्रियोग बताएंगे कई बार क्या होता है न जीवन में का दिया जलाते हैं आप लॉंग मट डाल ये कुछ दिन लॉंग की जगह एक चुटकी पीली सरसों डाल दीजिए कपूर के सहारे या आप दिया जो जलाएंगे सरसों के तेल का उसमें अब इसी से पूरे घर में दीपक दिखाईए यकीन मानिए निगेटिव उर्जा हो जाती हैं अब माल लेते हैं आपके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं उनको बहुत नजर दोस्त लगती हैं बहुत परिशानियां आती हैं क्या करेंगे जब आपको लगे कि ऐसा कुछ हो रहा है जब आपको लगे कि आप बहुत परिशान हैं तब एक सिंपल सा सरसों ढाल दे जब सरसों चटकने लगे तब इसका धुएंगा कanted तब देंको घर में फेलने इसके बाद जब वो देखी हमका Sahlo गया है फिर इसको आप निकालनें धंडा होने नेदे एक कागज पर अब इस आग मेरे दे जिसको भी नजर लगा है उसके ऊपर से तीन बार या साथ बार उलटा वार ले घर से बाहर फेक दे जो भी बैक्ति पीडित है उसकी पीडाओं में जल्D ही वो सांध हो जाएंगे यानि उनकी पीडाओं समाप्त हो जाएंगी नजर दोस्तांतरी क्रियाओं से मुक्ति मिल जाएगी तो ये परियोग बहुत सिंपल है पीली सरसों का परियोग बहुत तरीके से किये जाते है कई बार क्या होता है राहू जीवन में बहुत परिसान करता है और जब राहू परिसान करेगा न तो जीवन में आकस्मिक समस्याएं आती है आकस्मिक बाधाएं आती है और जीवन में जैसे लगेगा सब कुछ खो रहा है, क्या करेंगे? बहुत सिंपल प्रियोगा है, जब रहु परेसान करें, तब रहु के नछतर में ही प्रियोग करेंगे, अब रहु का नछतर कौन सा है? पुरवा, भादरप्रद, स्वाती, और अद्रा. ये तीन नच्छतर राहु के हैं जब ये नच्छतर आएं चाहे वो किसी भी दिन आए उस दिन ये प्रयोग करना है थोड़ा सा पीला सरसो अपने हाथ में लेकर अपने उपर से साथ वार वार ले अब वार कर इसको कहीं भी बहते वे नदी में प्रवाहित कर दें जो पानी बह रहा है अमाल लेते हैं आपके आसपास बहतावा नदी नहीं है तब तब ऐसे में किसी पीपल के नीचे रख दें ऐसा करने किसमें कोई रोके नहीं देखे नहीं टोके नहीं इस बात का ध्यान रखिएगा आप यकीन मानिये राहू समस्या कभी नहीं देगा जो जीवन में आकस्मी समस्याई बाधाई हैं वो समाप्त हो जाएंगी एक सिंपल सप्रियोग ये भी होता है कभी कभी क्या होता है आप कभी कभी घर में कोई सूमंगल कारे करते हैं अचानक से बाधाएं आ जाती है या लंबे समय से आपके घर में कोई सुमंगल कारे हो ही नहीं रहे लंबे समय से आपके घर में संतान की प्राप्ती नहीं हुई है किसी का साधी ब्याह नहीं हुआ है आप चाहकर भी पुजापाट नहीं कर पा पा रहे हैं इसका मतलब है घर में दोस है तब क्या करेंगे तब एक छोटा सा काम करें एक लाल रंग का कपड़ा ले ले छोटा सा लीजी रुमाल के इतना वड़ा भी चलेगा अब इसमें थोड़ी सी पीली सरसो रखें अब हनुमान जी के पैर का सिंदूर याद रखिए हनुमान जी के पैर का सिंदूर इसमें हलका सा लगा लें जो आपने पीला सरसो रखा है न उसी में अब इस लाल कपड़े का आप मली धागा के सहारे पोटली बना ले और लाकर अपने घर के पुजा अस्थान पे रख दे घर के सभीत कस्ट दोस बाधाएं पिलाएं दूर होंगी घर में सुमंगल कारे होने लगेंगे साधी बिबा भी होगा संतान प्राप्ती भी होगी घर म को सहाइधा नहीं करेगी बलकि उसको दूर भगाएगी कि आपके घर में जो खुसी आनी है उसको आने दीजिए तो आज हम आपके साथ बहुत सिंपल सिंपल परियोग कर रहे हैं ये चीजे आपके जीवन में बहुत माइने रखेगी अगर आप ये छोटा-छोटा परियो दें ओम बगलाए नमः ओम बगलाए नमः का जब कीजिए सांती मिलेगी अगर छोटे बच्चे को नजर लग गई हो तो अपने हाथ में थोड़ा सा पीला सरसों लेकर उसके सर से वार कर आग में जला दें नजर उतर जाएगी हो तब एक छोटा सा काम करें नियमित में दिखाएं इसे क्या होगा जो भी ओत्रिपतात्माय हैं जो भी आपके घर में वास्तु दोस्त है जो परेशानी है तंद्र क्रिया है वो नस्ट हो जाएगी करके देखें आप चाहें तो सर्सों के साथ थोड़ा सा नमक जड़ा सा एक चुटकी और इसके साथ ही तीन साबूत सुखी वी लाल मिर्च भी ले सकते हैं और इसको आप कहीं भी बालकनी में छत पे कहीं भी आउट मतलब घर से बाहर निकल गए या अपनी कीचन में करेंगे तो आप व चला लेना है आप देखिएगा बच्चे को दुवारा नजर नहीं लगेगी या आप चाहें तो वार कर आप कहीं फेक भी सकते हैं पर पीछे मुड़ कर मतलब साथ ही अगर आपके घर के आसपास माकाली का मंदीर है तो वहां से थोड़ा सा सर्सों लेकर जाएए और वहां जो पुजारी होते हैं उनसे कहिएगा सर्सों पढ़के दे देंगे और फिर इस सर्सों को आपके घर में छोटे बच्चे हैं बड़े बेखती हैं आपको लगता है बार बार किसी का टोक लग जाता है नजर बद्दुआ लग जाती हाई लग जाता है तो ऐसे में थोड़ा है कि तमाम गरह आपके बिप्री धारा में चल रहे हैं तब एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा वैसे ये प्रयोग किसी भी सनीबार या मंगलवार के दिन करें एक लाल रंका रुमाल के इतना बड़ा कपड़ा ले ले नया कपड़ा हो तो अच्छा होगा और एक मुठी पील स्थान पर रख दें हर तरह के दोसों से संकटों से आपकी मुक्ति मिलेगी आपको और रोज साम के समय जब आप दिया बाती करते हैं तो दीपक में एक चुटकी पीली सरसों डाल दीजिएगा तमाम तरह के तंत्र मंत्र निगेटिव एनरजी सब दूर हो जाएंगे और ज निवाद